नमस्कार, सुबह के नौ बज चुके हैं, नाइन ए एम देख रहे हैं आप। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे झारखंड की बड़ी खबर के साथ, जहां चर्चित टेंडर कमीशन घोटाला मामले में ईडी की कार्रवाई लगातार जारी है और ईडी अब कोई बड़ा एक्शन ले सकती है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां ईडी की टीम अब जमीन जब्त करने की कार्रवाई कर सकती है। संजीव लाल और जहांगीर आलम की जमीन को ईडी जब्त करेगी। दोनों की पत्नी के नाम से अवैध जमीन की खरीद हुई है। बता दें कि पुंदाग इलाके में 18 डिसमिल जमीन और साथ ही ये जमीन की कीमत एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए बताई जा रही है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां झारखंड में ईडी की दबिश लगातार जारी है और ईडी अब जमीन जब्त करने का काम करेगी। तो झारखंड में चर्चित टेंडर कमीशन घोटाला मामले में ईडी लगातार पूछताछ कर रही है और इसी मामले में आलमगीर आलम जेल में है, लेकिन अब संजीव लाल और जहांगीर आलम इन दोनों के ही जमीन को ईडी जब्त करेगी। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी लिए सहयोगी संतोष हमारे साथ जुड़ गए हैं। संतोष, ईडी की दबिश झारखंड में लगातार जारी है, खास करके टेंडर कमीशन घोटाले मामले को लेकर ईडी के अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं और अब तक कई सफेद पोश नाम भी इस मामले में संलिप्त पाए जा चुके हैं, लेकिन अब कार्रवाई दूसरी दिशा में बढ़ेगी और जमीन जब्त करने का काम ईडी की तरफ से किया जाएगा। क्या पूरी जानकारी मिल रही है?
देखिए, फिर एक बार झारखंड में ईडी एक्शन में है और इस एक्शन का नतीजा है कि आज फिर ईडी ने जो टेंडर कमीशन में जो मंत्री के निजी सचिव संजीव आलम और उसके नौकर जहांगीर आलम 18 डिसमिल पुंदाग इलाका में जमीन खरीदा था, लगभग एक करोड़ पैंतीस लाख में, उस जमीन को ईडी ने जब्त करने की कार्रवाई कर रही है। और उस मामले में जो जमीन जिससे खरीदा गया था ऑन पेपर 50 लाख रुपया दिखाया गया है, तो उस मामले में एक बड़ी कार्रवाई ईडी करने की तैयारी में है। लगातार जमीन के जो बेचने वाला था उससे ईडी पूछताछ की है, कई तथ्य सामने आए हैं जी। अठारह जम अठारह डिसमिल जो जमीन था एक करोड़ पैंतीस लाख में खरीदी गई थी, उस मामले में ईडी के द्वारा कदम उठाया जा रहा है, उसको जब्त किया जाएगा और इस का, काली कमाई से जो खरीदी गई जमीन है ईडी ने ईडी के द्वारा अब जब्त किया जाएगा। अब देखना होगा कि आगे और कौन-कौन जो काली कमाई और काली करतूत की कमाई से काली करतूत और काली कमाई से जो जमीन खरीदी गई थी उसको ईडी के अधिकारी 18 डिसमिल पुंदाग इलाका में अब जब्त करने की कार्रवाई कर रहे हैं।
जी।
अब आगे और उसमें जांच हो, आगे और किन लोगों को जब्त जो काली कमाई में जमीन खरीदी गई थी उसे ईडी जब्त करेगी। जी रश्मि।
बिल्कुल संतोष, इसके अलावा जो जानकारी मिल पा रही है उसके मुताबिक इन दोनों ने ही अपनी अपनी पत्नियों के नाम पर जमीन को खरीद खरीदा है, अवैध तरीके से ये जमीन अर्जित की गई है। ऐसे में ईडी के अधिकारियों की तरफ से किस तरह से कार्रवाई की जाएगी?
देखिए, इस मामले में चाहे संजीव लाल की पत्नी रीता लाल को पूछताछ के लिए ईडी के अधिकारी बुलाए, ऑफिस, ईडी ऑफिस बुलाए थे, लगभग घंटों पूछताछ हुई थी। उस मामले में दोनों को सम्मन करके पूछताछ के लिए बुलाया गया था कि कैसे 35 करोड़ 37 लाख रुपया जो जहांगीर आलम मंत्री जी आलमगीर के नौकर घर से बरामद हुआ तो उस काली कमाई को कैसे छुपाया जाए, इसके नाम से कैसे अपनी पत्नियों के नाम से दोनों कई संपत्ति झारखंड के कई डिस्ट्रिक्ट में, चाहे वो रांची की बात करें, साहेबगंज की बात करें या पाकुड़ के कई डिस्ट्रिक्टों में इन्होंने काली कमाई से जमीन खरीदी। तो अब ईडी धीरे धीरे वह सिकंजा कस रही है कि जो पत्नियों के नाम से अभी फिलहाल पुंदाग इलाके में 18 डिसमिल जो सूचना मिल रही है, ईडी के सूत्र बता रहे हैं कि 18 डिसमिल जो 1 करोड़ 35 लाख में जमीन खरीदी गई थी उसको फिलहाल जब्त करने की कार्रवाई ईडी कर रही है। और आगे अब देखना होगा कि और जो काली कमाई से जमीन या फ्लैट खरीदी गई है उसको ईडी के अधिकारी जब्त करेंगे। जी रश्मि।
चलिए, बहुत शुक्रिया संतोष आपका तमाम जानकारी के लिए। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं झारखंड से, जहां टेंडर कमीशन घोटाला मामले में ईडी की कार्रवाई अब आगे बढ़ेगी और साथ ही अब जमीन को जब्त करने का काम ईडी की तरफ से किया जाएगा। संजीव लाल और जहांगीर आलम, इन दोनों ने ही अपनी अपनी पत्नियों के नाम से अवैध जमीन लिया है और अब इस जमीन को ईडी जब्त करेगी। पुंदाग इलाके में 18 डिसमिल जमीन पाई गई है जिसकी कीमत एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए बताई जा रही है। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं झारखंड से, जहां चर्चित टेंडर कमीशन घोटाला मामले में ईडी की दबिश लगातार जारी है और अब ईडी के अधिकारियों की तरफ से जमीन को जब्त करने का काम किया जाएगा। संजीव लाल और जहांगीर आलम ये दोनों पहले से ही जेल में हैं और इन दोनों ने ही अपनी अपनी पत्नियों के नाम से जमीन खरीदा, जिसे अब ईडी जब्त करने का काम करेगी।